Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian Medical Lecture. Guys नया टॉपिक लेकर आया आप लोग के लिए मैं CBC report. CBC report normally discuss करेंगे। सीबीसी रिपोर्ट क्या होती है, एक एक पैरामीटर अकॉर्डिंग टू डिसीज, मतलब कौन सी कंडीशन में Rbc, Wbc, Platelets और उसके अलावा बहुत सारे जो ऑप्शन है, इनमें से क्या चीज़ बढ़ जाएगी तो कौन सी बीमारी होगी, किस कारण से बढ़ती है, और दूसरी चीज़ उनमें क्या क्या डिसीज में आप क्या क्या ट्रीटमेंट ले सकते हो। हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भाषा में होने वाला है। अकॉर्डिंग टू सीबीसी रिपोर्ट, यानी कि सीबीसी रिपोर्ट के हिसाब से हम लोग क्या पेशेंट को प्रिस्क्राइब किया जा सकता है, पेशेंट कैसे चीज़ को समझ पाएगा। देखिएगा, सबसे पहले जो ये मैंने एक रिपोर्ट ली हुई है, एक पेशेंट की रिपोर्ट है, ठीक है, इसमें सारे पैरामीटर्स दिए हुए हैं। अगर यहाँ से आप ऊपर से देखोगे तो सबसे पहले हीमोग्लोबिन दिया है, आरबीसीज दी हुई है, आरबीसीज के ब्लड इंडिकेशन यानी कि पीसीवी देखेंगे, एमसीवी देखेंगे, एमसीएच देखेंगे, एमसीएचसी देखेंगे, आरडीडब्ल्यू देखेंगे, टोटल Rbc काउंट देखेंगे, उसमें हम लोग न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, बेसोफिल, मोनोसाइट, ये सारी कोशिकाएं एक एक करके डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एट लास्टली हमने Platelets लिखा है, ये पेशेंट की रिपोर्ट है, यहाँ पे सारी रिपोर्ट को हम लोग एग्जैक्टली समझेंगे। सबसे पहली चीज हम लोग देखने वाले हैं इसमें हीमोग्लोबिन प्लस Rbc काउंट, दोनों को मिक्सचर में लेंगे, एक साथ में लेंगे। क्यों? क्योंकि हमेशा हीमोग्लोबिन कहाँ पे पाया जाता है, Rbc की सतह पर ऊपर सुपरफिशियली सरफेस पे पाया जाता है। तो हीमोग्लोबिन और Rbc आपस में कनेक्टेड है। अब मैं अब हीमोग्लोबिन हीमो, हीमोग्लोबिन प्लस Rbc के बारे में समझे। जैसे कि इधर इसकी रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि एचबी इसका आया हुआ है 12 से लेकर 12.5, और लो जो होता है, लो हीमोग्लोबिन है इसका 13 से 17 तक होना चाहिए, और यूनिट जो होती है ग्राम पर डेसीलीटर में मापा जाता है। और अगर बात करूँ आरबीसी की तो Rbc 5.2 आई हुई है, नॉर्मल जो होनी चाहिए 4.5 से 5.5 मिलियन पर क्यूबिक एमएम इसकी नॉर्मल रेंज होनी चाहिए, ठीक है। तो Rbc नॉर्मल है, हीमोग्लोबिन की मात्रा थोड़ी सी कम आई हुई है। अब देखते हैं हीमोग्लोबिन और Rbc में क्या क्या इंडिकेशन होता है। सबसे पहले हीमोग्लोबिन प्लस Rbc दोनों के बारे में समझिए। अभी जो रिपोर्ट में देखा सबसे ऊपर वाला पैरामीटर वही मैं आपको बता रहा हूँ। बोलना है haemoglobin is present on the surface of Rbc. Haemoglobin लाल कोशिकाओं की, लाल रक्त कणिकाओं के ऊपर पाया जाता है। और पॉलीसाइथेमिया, अब देखो क्या होता है, यहाँ पे मैंने सिंपली आपको बताया हीमोग्लोबिन या Rbc कम होगी तो एक ही नाम से जाना जाता है, और ज्यादा होगी तो उसे हम लोग पॉलीसाइथेमिया कहते हैं। यानी कि आपकी या तो हीमोग्लोबिन या फिर आपकी यहाँ पे मैंने दी हुई है आरबीसीज, है ना, जो रिपोर्ट में सबसे पहले इन्वेस्टिगेशन हीमोग्लोबिन और आरबीसीज के बारे में बताया जाता है। ये हीमोग्लोबिन और आरबीसीज यदि बढ़ जाती है तो उस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, हीमोग्लोबिन यानी कि पॉलीसाइथेमिया लिखा है when increase level of haemoglobin and RBC, यदि हीमोग्लोबिन लाल रक्त कोशिकाएं और हीमोग्लोबिन की मात्रा अधिक हो जाती है, बढ़ जाती है, उस कंडीशन को हम लोग पॉलीसाइथेमिया कहते हैं। बीमारी का इलाज क्या है मैं आगे बताऊंगा, ठीक है, पॉलीसाइथेमिया कहते हैं। और एनीमिया किसे कहते हैं? डिक्रीज लेवल ऑफ हीमोग्लोबिन और Rbc. यदि इस रिपोर्ट में, इस मरीज की रिपोर्ट में यदि आपको यहाँ पे हीमोग्लोबिन और Rbc की मात्रा यदि कम आती है, जैसे इसकी हीमोग्लोबिन कम है तो इसको एनीमिया की कंडीशन बोलेंगे हम लोग, है ना, माइल्ड एनीमिया बोलेंगे, सीवियर तो है नहीं, कोई बहुत ज़्यादा तो कम है नहीं, 12.5 है, नॉर्मली 13.0 होना चाहिए, तो पॉइंट का ही अंतर है, है ना, तो इसका हीमोग्लोबिन थोड़ा सा यहाँ पे लो बताया गया है। तो इतनी चीज ध्यान रखो कि हीमोग्लोबिन के बढ़ने को और Rbc या हीमोग्लोबिन दोनों चीजों के बढ़ने को हम लोग पॉलीसाइथेमिया कहते हैं और कम होने को हम लोग एनीमिया कहते हैं। अब भैया पॉलीसाइथेमिया क्यों हो सकता है? अगर पॉलीसाइथेमिया का कारण क्या है, Rbc और हीमोग्लोबिन की मात्रा कब बढ़ेगी? जब आप ज्यादा फूड इंटेक में आयरन सप्लीमेंट अच्छे ले रहे हो, आयरन की टेबलेट्स आप खा रहे हो, या फिर आप रेड मीट वगैरह मटन वटन खाते हो, या फिर आप बोलोगे सर हम तो नेचुरली भी, तो नेचुरली पालक वगैरह में फॉलिक एसिड होता है, that is a most important, है ना, उसके लेवल जैसे इंक्रीज होता है तो आपके बॉडी में हीमोग्लोबिन की मात्रा अच्छी ज़्यादा हो जाती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो वो भी प्रॉब्लम है। और हीमोग्लोबिन के कम होने पर भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। तो देखिएगा पहली polycythaemia. Polycythemia, this is condition in which increase the risk of clotting in body and increase the chances of heart attack. यानी कि क्या होता है, अगर आपके Rbc बहुत ज़्यादा बन रही है, हीमोग्लोबिन ज़्यादा बन रहा है, तो हीमोग्लोबिन ही आपके Rbc आपस में क्लम्प होती है, क्लोट होती है, तो अगर Rbc ज़्यादा मात्रा में बन रही है, ज़्यादा मात्रा में Rbc बनेगी, तो उस कंडीशन को हम लोग पॉलीसाइथेमिया कहते हैं। और क्या दिक्कत हो सकती है पेशेंट को इसमें? रिस्क ऑफ क्लोटिंग, या तो शरीर में कहीं भी क्लोट हो गया, वो क्लोट हो गया मान लीजिए, तो वो हृदय तक फिल्टर होने जाएगा तो फंस जाएगा, और फिर वहां पे मरीज को हार्ट अटैक के रिस्क बन सकती है अगर Rbc और हीमोग्लोबिन बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है तो, ठीक है। ट्रीटमेंट अगर बढ़ा हुआ है तो आप क्या ट्रीटमेंट दोगे भैया? एस्पिरिन की टेबलेट आती है जो कि ब्लड को पतला करने में मदद करती है। अब इससे होगा क्या, अब देखो हमें समझ में आया कि भैया जो ज्यादा ब्लड गाढ़ा हो गया, Rbc की मात्रा ज्यादा बढ़ी तो ब्लड गाढ़ा हो गया, उस गाढ़े ब्लड की वजह से हार्ट अटैक की प्रॉब्लम हो रही है, तो उस ब्लड को क्यों ना पतला कर दिया जाए। तो ब्लड पतला करने के लिए एस्पिरिन टेबलेट्स का इस्तेमाल करते हैं। पिचहत्तर एम जी ओ डी दिन में एक बार मरीज को ये वाली टेबलेट चालू कर देना चाहिए एस्प्रिन की। और इसमें क्या रहता है, मरीज का ब्लड पतला होगा, हार्ट अटैक के चांसेस कम रहेंगे मरीज में। इससे एक और बेनिफिट हम मरीज को ये बोल सकते हैं कि भैया आपको आयरन सप्लीमेंट थोड़ा कम करना है, हीमोग्लोबिन कम करने के लिए आपको आयरन सप्लीमेंट थोड़ा कम लेना है, नॉर्मली अदर चीज़ें खानी है, आयरन वाली चीज़ें थोड़ा कम इंटेक करना है, क्योंकि उसका हीमोग्लोबिन और Rbc काउंट हाई आ रहा हुआ है, हाई हाई और हाई आएगा तो हम उस कंडीशन में याद रखिएगा एस्प्रिन की टैबलेट्स का इस्तेमाल करते हैं। इकोस्प्रिन सबसे फेमस ब्रांड है, इकोस्प्रिन के नाम से मिल जाती है। पिचहत्तर एम जी की टेबलेट दिन में एक बार मरीज को देना होगी पॉलीसाइथीमिया। या अब इतनी चीज समझ में आई कि भैया हीमोग्लोबिन और अगर Rbc बड़ी मरीज की रिपोर्ट में बढ़ी हुई आई है, इसमें जैसे कि कम है, अब अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर आपकी 17-18 हीमोग्लोबिन हो जाता, 19-20 हो जाता और Rbc की मात्रा आपकी 5.5 होनी चाहिए जबकि यहाँ पे 7-8 हो जाती, उस कंडीशन में आपको ये ट्रीटमेंट दिया जा सकता है। रिस्क कारण यही हो सकता है आप ज़्यादा इंटेक कर रहे हो, है ना, तो पॉलीसाइथेमिया ये कंडीशन होती है। अब आते हैं एनीमिया के ऊपर। सबको पता है डिक्रीज लेवल ऑफ Rbc, यदि Rbc की मात्रा बहुत ज्यादा कम हो जाती है तब इसे कहते हैं एनीमिया। का जो ट्रीटमेंट होता है, आप सिंपली आयरन की टेबलेट्स ले सकते हो। आयरन की टेबलेट्स के अलावा आपको फेरस रेट के नाम से एक सिरप मिलती है, काफी अच्छा मेंटेन करती है। आयरन टेबलेट के अलावा विटामिन बी ट्वेल्व के कैप्सूल ले सकते हो, क्योंकि ये चीज ध्यान रखना विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से भी एनीमिया होता है, वो कुछ और प्रकार का जिसे मेगालोब्लास्टिक एनीमिया कहते हैं ना, पर है एनीमिया ही, तो एनीमिया की कंडीशन में भी ये देख सकते हो। फोलिक एसिड की टेबलेट आपको देखो मिक्सचर फोलिक एसिड की टेबलेट आपको इस्तेमाल करना चाहिए, फोलिक एसिड की टेबलेट से भी काफ़ी जल्दी मेंटेन होता है। Plus ferrous red, ferrous red ये सिरप आती है। इसके अलावा आपको एक और टेबलेट मिल जाती है जिसमें आपको iron, zinc, folic acid plus vitamin B twelve का मिक्सचर कॉम्बिनेशन बनाया गया है, फे टू ट्वेंटी के नाम से ये टेबलेट है। और गाइस ये इनका आपको दिन में बी डी सेवन ले सकते हो, दिन में दो बार इस्तेमाल इनका किया जा सकता है। और विटामिन्स की टेबलेट का एक ही बार इस्तेमाल करते हैं, दिन में एक बार। बाकी अगर आयरन वायरन की बात करें तो इसको आप बीडी ले सकते हो, बाकी पेशेंट की कंडीशन पे। तो याद रखना एनीमिया यानी कि जो Rbc आपने देखी है वो कम होगी तो आप ये ट्रीटमेंट पेशेंट को प्रिस्क्राइब कर सकते हो। मैं आगे बढ़ता हूँ। अब देखो अभी तक हमने समझा हीमोग्लोबिन तक देख लिया कि भैया हीमोग्लोबिन और Rbc के कम होने पे और ज्यादा होने पे क्या होता है और क्यों होता है कम ज्यादा, और दवाइयाँ क्या दे सकते हो। इसके अलावा अब आती है बात आपकी ब्लड इंडिकेशन में आपकी पीसीवी। अब देखते हैं भैया पीसीवी, एमसीवी, एमसीएच क्या होता है। देखिएगा गाइस पीसीवी का मतलब क्या होता है। पीसीवी को सिंपली अब देखो इसमें हाई यानी कि पीसीवी की मात्रा यहाँ पे मरीज को, पेशेंट को बढ़ी हुई आई है। पीसीवी की जो नॉर्मल रेंज होनी चाहिए 40 से लेकर 50 तक होनी चाहिए, यूनिट है परसेंटेज के अंदर आती है, 40 से 50 परसेंटेज होती है, परंतु हाई लिखा हुआ है। हाई क्यों? क्योंकि इसको फाइव, फिफ्टी सेवन पॉइंट फाइव आई है, होना कितनी चाहिए 50 तक होना चाहिए और कम से कम 40 होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब आई तो क्या होगा देखते हैं। पीसीवी के बारे में समझो पहले होती क्या है, फिर तो आपको समझ में आएगा। It is test in which find the percentage of the Rbc. इसमें हम लोग क्या करते हैं, Rbc का परसेंटेज डिसाइड करते हैं। देखो है वही चीज गाइस, ठीक है, Rbc के बारे में ही बात कर रही है। पीसीवी का फुल फॉर्म होता है पैक्ड सेल वॉल्यूम, यानी कि पीसीवी को पैक्ड किया जाता है, उसका परसेंटेज देखा जाता है कि Rbc जो है कितने परसेंट में उपस्थित है शरीर में, ये चीज ध्यान रखना है। Rbc का ही खेल वो पूरा, ठीक है।
इससे इस टेस्ट की सहायता से लाल रक्त कोशिकाओं के परसेंटेज को ज्ञात किया जाता है। Decrease level of PCV due to anaemia, सबको पता है पीसीवी की मात्रा कम क्यों हो रही है, क्योंकि Rbc कम है, इसीलिए पीसीवी यानी कि पैक्ड सेल वॉल्यूम है ही Rbc की बात ना भैया, पैक्ड सेल वॉल्यूम मतलब Rbc की बात की जा रही है, यहाँ पे आपको किसी और अदर कोई अलग चीज की बात नहीं कर रहे हैं, Rbc की बात कर रहे हैं। तो जब जब आपकी Rbc कम होती है, Rbc यानी कि आपकी पैक्ड सेल वॉल्यूम यानी कि पीसीवी का लेवल भी आपका डाउन आता है, तो ये एनीमिया का एक इंडिकेशन हो सक-, हो सकता है डिक्रीज। और इंक्रीज लेवल ऑफ पीसीवी, यदि पीसीवी बढ़ जाएगी, it may be due to some reason dehydration and high altitude. समझिएगा, यदि पीसीवी की मात्रा बढ़ जाए तो यह पानी की कमी तथा अधिक ऊंचाई पर रहने से हो सकता है, और कभी-कभी, अ, बर्निंग में भी यह केस देखा जाता है। मतलब कोई मरीज है, अब पूरी तरह मरीज जल गया या फिर बर्न के आपको केस आते हैं Hospital में आपने देखे, तो बर्निंग की कंडीशन में पीसीवी की मात्रा जरूर चेक की जाती है कि पीसीवी का लेवल कितना आ रहा है। अगर पीसीवी का लेवल अगर बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीज आया हुआ रहता है, यानी कि बर्निंग बहुत ज़्यादा सीवियर हुई है, ठीक है। और दूसरा डिहाइड्रेशन, बिल्कुल देखो गाइस बर्निंग होगी, आप समझिएगा कोई व्यक्ति जलेगा तो उसका पानी खत्म हो जाएगा बॉडी का, है ना, डिहाइड्रेशन भी होगा पेशेंट को। उस कंडीशन में आपकी पीसीवी की जो मात्रा बढ़, अब, अब आप इसमें बोलोगे सर इसमें हम क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं। देखो अगर आपकी पीसीवी की मात्रा ज-, अगर कम होती है, डिक्रीज होती है, अगर डिक्रीज होती है तो आपको पता होनी चाहिए एनीमिया है, तो हम लोग एनीमिया का ट्रीटमेंट करेंगे, आयरन फोलिक एसिड जो अभी मैंने पीछे बताया आपको, विटामिन विटामिन ये एनीमिया का ट्रीटमेंट है, ठीक है। पीसीवी कम होगी तो भी आप वही ट्रीटमेंट करोगे। और अगर पीसीवी की मात्रा ज़्यादा बढ़ रही है तो आपको कारण समझना पड़ेगा क्यों बढ़ रही है। पहले पेशेंट से पूछो भैया आप जल तो नहीं गए थे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई है, या फिर आप पानी कम पीते हो, कितना पानी पीते हो दिन भर में, कितनी आप टॉयलेट रिमूव करते हो, उसकी बाथरूम की मात्रा भी पूछनी, कितनी बार आप टॉयलेट जाते हो, क्योंकि 12 घंटा में कितनी यूरिन रिमूव हो रही है वो भी चीज़ें समझ में आएगी, है ना। तो डिहाइड्रेशन का लेवल आपको वहीं से पता लग जाएगा। उस कंडीशन में आप क्या करोगे, बहुत ज़्यादा सीवियर है तो पेशेंट को एडमिट करके एनएस या डीएनएस 500 एमएल में उसको पेशेंट को फ्लूइड चढ़ाओगे। और अगर पेशेंट की कंडीशन नॉर्मल है तो आप उसको बोलोगे भैया आप इलेक्ट्रोल पाउडर लो या फिर आप अदर चीज़ें लो, है ना, उससे क्या होगा उसका फ्लूइड लेवल मेंटेन होगा, जूस वगैरह की सलाह दी जाएगी। इसमें कोई आप बेसिक स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं करते हो, केवल पीसीवी के लिए, ये चीज़ ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। तो इतना पीसीवी में आपको याद होना चाहिए, packed cell volume related RBC से ही होता है। मैं आगे बढ़ता हूँ। इतना हमने समझा कि भैया पीसीवी क्या होता है। अब पीसीवी के बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आता है, इतना हमने पढ़ लिया पैक्ड सेल वॉल्यूम तक, इसको थोड़ा जूम आउट करने दो, पीसीवी तक पढ़ा। अब आता है मीन्स कार्पस्कुलम वॉल्यूम, है कुछ नहीं, ये भी हमारी Rbc लाल रक्त कणिकाओं से जुड़ी हुई चीज है। इसकी नॉर्मल रेंज जो बता दूं मैं पहले आपको, सत्तासी पॉइंट पिचहत्तर मरीज को आई हुई है, जबकि नॉर्मल होनी चाहिए तिरासी से एक सौ एक। एफ एल में आती है, इसकी एफ एल एक यूनिट है।
वन मिनट, इसकी एफ एल एक, वन मिनट, ये बैक हो गया थोड़ा सा, ठीक है, हम्म, ओके, ये रहा, है ना। तो आपके मीन्स कार्पस्कुलम वॉल्यूम के बारे में हम पढ़ रहे थे। मीन्स कार्पस्कुलम वॉल्यूम में हम डिसाइड, डिसाइड करते हैं वॉल्यूम ऑफ आरबीसीज। आरबीसीज का वॉल्यूम मतलब वो उसके आकार के बारे में हम लोग पता करते हैं सिंपली, ठीक है। बात करते हैं एमसीवी, यानी कि हम अभी बात कर रहे थे एमसीवी क्या होती है। It is a parameter determine the volume of Rbc. एक पैरामीटर होता है जिसके द्वारा आरबीसी का घनत्व यानी कि आरबीसी हमारे कितने वॉल्यूम है, उसका कितनी बड़ी है, आकार को ज्ञात किया जाता है। अब अगर मान लीजिए मैक्रोसाइटिक एनीमिया हुआ, यानी कि एमसीवी, एमसीवी यदि मींस कार्पस्कुलम वॉल्यूम अगर ज्यादा बढ़ जाती है, एमसीवी बढ़ने को हम लोग कहते हैं मैक्रोसाइटिक एनीमिया। मैक्रोसाइटिक एनीमिया क्यों कहेंगे? क्यों भैया? मींस कार्पस्कुलम वॉल्यूम, यहाँ पे एमसीवी का अर्थ होता है Rbc का आकार कितना है। यदि Rbc यानी कि एमसीवी ज्यादा आई, वॉल्यूम एमसीवी की मात्रा रिपोर्ट में मरीज की में ज्यादा आती है, मतलब होता है मींस कार्पस्कुलम वॉल्यूम यानी कि Rbc बड़ी है, और उस कंडीशन को हम लोग कहते हैं मैक्रोसाइटिक एनीमिया। होता क्यों है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। Increase level of MCV known as macrocytic anaemia, यानी कि यदि आपकी मात्रा एमसीवी यानी कि Rbc बड़ी हो जाए, मैक्रोसाइटिक एनीमिया कहते हैं, अर्थात Rbc बड़ी हो गई है। It is mainly due to vitamin B twelve deficiency, मैंने लिखा हुआ है, ये चीज ध्यान रखना कि भैया ये हो क्यों रहा है, vitamin B twelve deficiency and folic acid. जब भी हमारे शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है, फोलिक एसिड की कमी हो जाती है, उस कंडीशन में हमें एमसीवी की मात्रा बढ़ी हुई मिलती है, मीन्स कार्पस्कुलम वॉल्यूम होता है। ट्रीटमेंट में क्या करोगे? ट्रीटमेंट में कुछ मत करो, सिंपली मरीज को विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की टेबलेट इमीडिएटली स्टार्ट कर देना चाहिए फॉर द मेंटेनेंस, ठीक है। यहाँ पे दी हुई है विटामिन बी ट्वेल्व के कैप्सूल आते हैं, इंजेक्शंस भी अवेलेबल रहते हैं, बी कॉम्प्लेक्स आता है, फोलिक एसिड आता है। इस टेबलेट को आप इस्तेमाल मरीज को कर सकते हो। कब करोगे? जब आपकी एमसीवी बढ़ी हुई आएगी। अब इतना चीजें आपको समझ में आना चाहिए, यहाँ तक मैंने क्लियर कर दिया आपको। ये रिपोर्ट है पेशेंट की, यहाँ हीमोग्लोबिन देखा, आरबीसीज देखी, आरबीसीज के बाद हमने ब्लड इंडिकेशन में पीसीवी देखा, पीसीवी क्लियर हुआ। पीसीवी के बाद मैंने आपको एमसीवी बताया। एमसीवी अभी जो बताया मींस कार्पस्कुलम वॉल्यूम, यानी कि हिम जो कि आपके आरबीसीज है उसका आकार किस मात्रा में यहाँ पे दिया गया है। अगर बहुत ज्यादा बड़ा है तो मैक्रोसाइटिक एनीमिया, और छोटा हो गया तो माइक्रोसाइटिक एनीमिया। याद रखना आप लोग, इंपॉर्टेंट है। इसकी मात्रा हमेशा बढ़ी हुई मिल सकती है आपको कुछ कंडीशन कुछ केसेस में। अब नेक्स्ट चीज हमारी होती है हमारी यहीं पे एमसीवी हो गया, एमसीवी के बाद हमारा एमसीएच मींस कार्पस्कुलम हीमोग्लोबिन। भैया आपसे पूछ वही रहे, घुमा घुमा फिरा के चीजें वही आ रही है। एमसीएच का मतलब होता है मींस कार्पस्कुलम हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन का लेवल पूछ रहे हैं यहाँ पे भी आपको, ठीक है। दूसरी चीज MCHC means corpusculum haemoglobin concentration, concentration का मतलब होता है कि हीमोग्लोबिन कितनी मात्रा में कंसंट्रेटेड है। अब देखो, अब अगर आपकी ये दोनों तीनों चीजें बढ़ी हुई आती है, एमसीवी सॉरी एमसीएच एमसीएचसी, इसका मतलब है आपको ज्यादा है, अगर इनकी मात्रा ज्यादा है तो हीमोग्लोबिन ज्यादा आ रहा है, और कम है तो हीमोग्लोबिन कम आ रहा है। और हीमोग्लोबिन और Rbc बढ़ने को हम लोग पॉलीसाइथेमिया कहते हैं, और कम होने को मैंने पहले ही ऑलरेडी बता चुका हूं एनीमिया कहते हैं। याद रखना इंपॉर्टेंट है, इन तीनों को बहुत ज्यादा स्पेशल आपको नहीं देखना है ना, पर इंपॉर्टेंट है, याद रखना, इनका वॉल्यूम भी कभी-कभी अप डाउन आ सकता है। अब आता है मेन हम लोग श्वेत रक्त कणिकाओं के ऊपर, यानी कि टोटल Wbc काउंट के ऊपर। मैंने आपको ये बता दिया पीसीवी क्या होता है, एमसीवी क्या होता है, एमसीएच क्या होता है, एमसीएचसी क्या होता है, बहुत बेसिक चीजें रिलेटेड सब Rbc से वो है ना। अब हमारा आता है Wbc काउंट, यानी कि टोटल Wbc की जो रेंज होनी चाहिए लगभग आपकी होनी चाहिए 4000 से लेकर 11000 क्यूबिक पर एमएम, इतनी आपकी Wbc की काउंटिंग होनी चाहिए। परंतु मरीज की कितनी आई है, 9000 आई है, यानी कि 4 और 11 के बीच में है, मतलब इसकी नॉर्मल है। यदि ये 12000 या 15000 हो जाए या फिर इसकी मात्रा कम हो जाए तो क्या होगा, देखिएगा टोटल Wbc की बात कर रहा हूं, यहाँ पे मैं इओसिनोफिल, लिम्फोसाइट, मोनोसाइट ये अलग बताऊंगा, ठीक है। देखिएगा सबसे पहले सबसे पहले हम लोग Wbc के बारे में समझते हैं। It is the protection power of, हमारी बॉडी की प्रोटेक्शन पावर होती है विच प्रिवेंट फ्रॉम इन्फेक्शन। सबको पता है कि जो हमारी सुरक्षात्मक इकाई होती है Wbc हमें संक्रमण से बचाती है और किसी भी संक्रमण से बचाकर रखती है। Increase level of WBC known as leukocytosis, इस वर्ड का नाम याद रखिएगा कि यदि आपके शरीर में आपकी मरीज की रिपोर्ट में Wbc की मात्रा ज्यादा आ रही है तो उसे ल्यूकोसाइटोसिस कहा जाता है। इस पॉइंट को नोट डाउन कर लेना कि भैया ल्यूकोसाइटोसिस का मतलब क्या होता है। श्वेत रक्त कणिकाओं की मात्रा अधिक हो जाने पर ल्यूकोसाइटोसिस कहा जाता है और यह किसी भी प्रकार के संक्रमण में हो सकता है। यदि कि आपके में टीबी का इन्फेक्शन हो गया, टाइफॉइड हो गया, मलेरिया, मतलब ए टू जेड किसी भी प्रकार का संक्रमण होगा तो इसकी मात्रा बढ़ी हुई। बढ़ी हुई क्यों आएगी? बिल्कुल यार, कोई भी ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, वायरस हमारे अंदर आएगा तो हमारा शरीर चुपचाप तो बैठेगा नहीं, उसको मारने के लिए वो भी अपनी सेना को खड़ा करेगा। तो उसकी सेना क्या है? Wbc होती है, जो कि प्रोटेक्शन पावर हमारी बॉडी की होती है, उससे जाती है, लड़ती है। और अगर ये ब्लड में ज़्यादा आ रही है मतलब हमारे शरीर में कुछ ना कुछ युद्ध छिड़ा हुआ है, लड़ाई हुई है, कोई ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, वायरस आया हो पर ये नहीं पता है कौन सा आया है, उसके लिए फिर स्पेसिफिक लक्षणों के आधार पर हम लोग टेस्ट करवाते हैं। दूसरी चीज मैंने बताई है decrease level of WBC known as leukopenia. देखो और Wbc बढ़ने का कारण कैंसर भी हो सकता है, इतना आप ध्यान रखना, है ना। नोन एज ल्यूकोपीनिया, यानी कि ल्यूकोपीनिया मतलब क्या होता है, Wbc की मात्रा, पीनिया मतलब कि कम, साइटोसिस मतलब ज्यादा, पीनिया मतलब कम हो गई है due to cancer, severe infection और बोन मेरो डिसऑर्डर, यानी कि आपके शरीर में किसी प्रकार का बहुत ज्यादा कैंसर हो गया है या सीवियर कोई इन्फेक्शन की हद से ज़्यादा बढ़ गया है। अब देखो गाइस क्या होता है कि मान लीजिए मेरे शरीर में कोई इन्फेक्शन आज आया तो है ना, वो भी अपनी सेना लेके अंदर आया, मेरे अंदर की सेना Wbc है वो उससे जाके लड़ने लगी, तो मेरे अंदर की जो सेना है कभी कमजोर पड़ गई, बाहर का इन्फेक्शन हेवी पड़ गया, तो वो मेरी Wbc को मार देगा, मेरी Wbc की मात्रा कम हो जाएगी। एक, एक हद तक तो बढ़ेगी, परंतु बहुत हद से ज़्यादा इन्फेक्शन होने पर Wbc की मात्रा कम हो जाती है, इतना आप माइंड में रखना। अब करोगे क्या, एंटीबायोटिक्स एक ही हथियार है हमारे पास, तो महारामबाण हथियार जिसे हम लोग कहते हैं। एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट में इलाज यदि Wbc का, यहाँ पे एक मैंने क्राइटेरिया बताया, Wbc अगर काउंट आपका 12,000 आता है, नॉर्मल कितना होना चाहिए, नॉर्मल मैंने अभी बताया भैया कि नॉर्मल जो होता है 4,000 से लेकर हमारा लगभग 11,000 तक नॉर्मली होना चाहिए, परंतु अगर आपका 12,000 के आसपास अगर आता है Wbc काउंट, तो उस कंडीशन में इन्फेक्शन हुआ है, अननोन इन्फेक्शन है, सीवियर तो नहीं है पर थोड़ा बड़ा हुआ है, तो आप एमोक्सिलिन कैप्सूल 625 mg मरीज को बीडी इस्तेमाल किया जा सकता है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। बट इसके लिए आपको स्पेसिफिक टेस्ट करवाना पड़ेगा। मरीज को आप करवा सकते हो भैया अगर Wbc बढ़ी हुई आ रही है तो आप फिर उसको टेस्ट लिख दोगे भैया जाओ आप टाइफाइड करवा लो, एक बार मलेरिया करवा के देख लो, है ना, टाइफाइड मलेरिया डेंगू करवा लो, उस कंडीशन में भी ये हो सकता है, है ना। Wbc काउंट यदि 13,000 आ जाए तो क्या करोगे, उस कंडीशन में जो एंटीबायोटिक थोड़ी हेवी यूज करनी पड़ेगी, सिफोरोक्सिम टैबलेट 500 mg दिन में दो बार, देखिए सेक्टम के नाम से भी मिलती है और भी बहुत सारे नाम से ये टेबलेट आपको अवेलेबल हो जाती है। सिफोरोक्सिम टेबलेट होती है जब आपकी Rbc count, sorry Wbc count 13,000 आता है तब। अब अगर Wbc काउंट आपका मोर देन 13,000 से अगर अबव निकलता है, उस कंडीशन में आपको पिपरासिलिन प्लस टेजोबैक्टम का एक सी एक मतलब हेवी एंटीबायोटिक आता है, पिपरासिलिन प्लस टेजोबैक्टम टेजार 4.5 ग्राम में इस्तेमाल करना है, बीडी दिन में दो बार दिया जा सकता है। विथ विथ इसके साथ आपको पेंटाप्रोजोल देना पड़ेगा, आप इसके साथ स्टेरॉइड यूज कर सकते हो, डेक्सोना वगैरह बिल्कुल इस्तेमाल किया जा सकता है ज़्यादा इन्फेक्शन होने पर। यह चीज़ ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है ट्रीटमेंट में, Wbc के काउंट का क्राइटेरिया है ये। आगे बढ़ता हूँ, अभी तक हमने Wbc समझा, अब Wbc के डिफरेंट पैरामीटर को समझेंगे, यानी कि न्यूट्रोफिल, लिम्फोसाइट, इओसिनोफिल, मोनोसाइट और बेसोफिल। फिर हम Platelets को जाके देखेंगे। अब देखो न्यूट्रोफिल सबसे पहली कोशिका है जिसकी मात्रा 60 आई हुई है, परंतु होनी कितनी चाहिए, 50 से बासठ परसेंट के आसपास मरीज में सामान्य मात्रा मानी जाती है। इसकी आई हुई है साठ, यानी कि नॉर्मल है ना। अगर ये बढ़ जाए तो क्या होगा, न्यूट्रोफिल यहाँ पे रिपोर्ट में बढ़ी हुई आए तो क्या होगा और कम आए तो क्या होगा, वो समझ लेते हैं। Neutrophil. Neutrophil is a type of Wbc which is not a specific cell. It means it is work only in any infection. बोलना है कि भैया जो लाल, देखो लाल रक्त कणिका है, sorry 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 one minute guys, neutrophil की बात की जा रही है यहाँ पे, न्यूट्रोफिल की थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है। न्यूट्रोफिल एक प्रकार की कोशिकाएं होती है जो कि विशिष्ट नहीं होती है, अर्थात ये किसी भी प्रकार के संक्रमण में बढ़ जाती है। हमारे शरीर में सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाने वाली Wbc न्यूट्रोफिल ही होती है। न्यूट्रोफिल सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है। अगर ये Wbc बढ़ जाए तो हम ये नहीं डिसाइड कर पाएंगे कि कौन सा इन्फेक्शन हुआ है, हम ये कह सकते हैं कि मरीज को कोई ना कोई संक्रमण हुआ है, थोड़ा सीवियर लेवल पे हुआ है, इसीलिए आपकी न्यूट्रोफिल की मात्रा ज्यादा आ रही है। और जब भी न्यूट्रोफिल की मात्रा ज्यादा आती है तो इसे कहते हैं न्यूट्रोफिलिया। ये पॉइंट आप नोट डाउन रखिएगा कि जब भी आपकी न्यूट्रोफिल की मात्रा अधिक हो जाती है तो न्यूट्रोफिलिया के नाम से जाना जाता है। It is increase level of neutrophil which means mainly due to infection, यानी कि हमारे शरीर में कोई भी अननोन इन्फेक्शन है, टीबी है या फिर किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हुआ है, तब इसकी मात्रा बढ़ जाएगी। और अगर हम कम की बात करें कि न्यूट्रोफिल कम होगी तो न्यूट्रोपीनिया के नाम से जाना जाएगा जब भी न्यूट्रोफिल की मात्रा कम होती है। It is decrease level of neutrophil which is due to tuberculosis, TB के संक्रमण में, and cancer and some other infection, यानी कि मरीज को किसी प्रकार का कैंसर हो गया है या टीबी हो गया है, उस कंडीशन में आपकी न्यूट्रोफिल की मात्रा बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। इसका आप लोग ध्यान रखिएगा, ये स्पेसिफिक है ना, न्यूट्रोफिल की मात्रा कम हो जाने पर, और यह मुख्य रूप से ट्यूबरक्लोसिस संक्रमण तथा कैंसर के कुछ संक्रमण में हो सकता है। इतना पॉइंट ध्यान रखना। तो दो चीज समझ में आई, न्यूट्रोफिल बढ़ेगी तो न्यूट्रोफिलिया कहते हैं, किसी भी प्रकार के संक्रमण में बढ़ सकती है। न्यूट्रोपीनिया केवल स्पेशल जैसे कि टीबी हो गया, टीबी के अलावा कैंसर हो गया या फिर कुछ और भी स्पेसिफिक इन्फेक्शन मान सकते हैं जिसमें न्यूट्रोपीनिया हो सकता है। टीबी की बात करें तो भैया टीबी के लिए स्पेशल अगर मान लीजिए न्यूट्रोपी, न्यूट्रोफिलिया, न्यूट्रोपीनिया हो गया, न्यूट्रोफिल की मात्रा कम हो गई, फिर हम क्या करेंगे, हम ये आइडिया लगा लेंगे कि भैया मरीज को टीबी तो नहीं है, तो टीबी के लिए हम क्या करेंगे भैया उसकी एसिड फास्ट स्टेनिंग करवा लेंगे, टीबी का स्पेशल टेस्ट करवा लेंगे जो कि माउथ के स्पूटम से लगाया जाता है, ए एफ बी स्टेन जिसे कहते हैं। अगर टीबी कंफर्म हो जाता है कि भैया मरीज को टीबी हुआ है, उस कंडीशन में टेबलेट सबसे अच्छी होती है रिफाम्पिसिन प्लस आइसोनियाजिड, जो टेबलेट का मिक्स कंपोजिशन आता है, रिवेल आईएस के नाम से मिलती है। इस टेबलेट का डोजेस Doctor के अकॉर्डिंग और पेशेंट के सीवियरिटी के अकॉर्डिंग रहता है। रिफाम्पिसिन प्लस आइसोनियाजाइड दोनों का मिक्स कंपोजिशन आता है ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट में। आगे बढ़ता हूं, अभी तक हमने यहाँ पे समझा रिपोर्ट में कि न्यूट्रो न्यूट्रोफिल। अब आते हैं लिम्फोसाइट के ऊपर। लिम्फोसाइट भी एक प्रकार की Wbc कोशिका है, उसका प्रकार है। इसकी जो सामान्य मात्रा यहाँ पे इकतीस आई हुई है, जबकि होनी आपकी चाहिए बीस से चालीस, मतलब इसकी नॉर्मल है इकतीस यहाँ पे, ठीक है। परसेंटेज में आएगी ये सारी रिपोर्टें, याद रखना, सारा जो पैरामीटर होता है परसेंटेज में होता है, यूनिट हमेशा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है आपको समझना। तो आइए देखते हैं लिम्फोसाइट अगर कम ज्यादा हुई तो क्या होगा। Lymphocyte is a type of WBC, it may be increase और डिक्रीज इन सम कंडीशन, है ना। ये Wbc, Wbc यानी कि श्वेत रक्त कणिकाओं का एक प्रकार होती है जो कि बढ़ने और कम होने के कुछ कारण हो सकते हैं। पहला कारण लिम्फोसाइटोसिस। लिम्फोसाइटोसिस क्या है गाइस? लिम्फोसाइटोसिस, सॉरी सॉरी बैक हो गया। लिम्फोसाइटोसिस का मतलब माना जाता है कि आपकी लिम्फोसाइट की मात्रा बढ़ जाने को लिम्फोसाइटोसिस कहते हैं, ठीक है। It is increase in condition lymphocyte which may be due to micro organism infection and may be cancer, यानी कि किसी प्रकार का कैंसर है या फिर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कोई स्पेशल नहीं, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इन्फेक्शन होने पर इसकी मात्रा बढ़ जाती है। एक होता है लिम्फोसाइटोपिनिया, पीनिया जहां आता है मतलब कम हो रही है लिम्फोसाइट, है ना। It is decrease level lymphocyte which mainly due to lymphoid fever, sorry typhoid fever, lymphoid fever क्या होता है, typhoid fever and sexual transmitted disease, यानी मरीज को किसी प्रकार का लिम्फो, लिम्फोसाइट जो है कमी की मात्रा को हम लोग लिम्फोपीनिया कहते हैं। और ये मुख्य रूप से टाइफॉइड, यानी कि मरीज को यदि टाइफॉइड का बुखार होता है तब इसकी मात्रा कम हो जाती है, और यौन संबंधित रोग यानी कि सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज मरीज को किसी प्रकार की हुई है उस कंडीशन में लिम्फोपीनिया देखने को मिलेगा, लिम्फोसाइट कम हो जाएगी। तो आप रिपोर्ट में लिम्फोसाइट की मात्रा कम देखकर ही डिसाइड कर सकते हो कौन सा इन्फेक्शन है। फिर भी आप इसका ट्रीटमेंट नहीं करोगे, पहले आप क्या करोगे, जाओ आप टाइफॉइड का टेस्ट करवा लो और एक बार एसटीडी डिसीज एचआईवी वगैरह लगवा लो, ठीक है। उससे आपको मरीज को आइडिया हो जाएगा कि भैया इसको टाइफॉइड या एचआईवी में से या फिर गोनेरिया वगैरह, सिफिलिस वगैरह ऐसा कोई संक्रमण तो नहीं है, क्योंकि उसमें जो लिम्फोसाइट है सबसे ज्यादा कम होती है, इतना ध्यान रखना, ठीक है। टाइफॉइड बुखार में भी इसकी मात्रा कम हो जाती है, इतना पॉइंट आप माइंड में रखना और उसके अकॉर्डिंग फिर आप ट्रीटमेंट कर सकते हो। अगर आपका कंफर्म हो गया टाइफॉइड फीवर तो उसमें नॉर्मल अगर इन्फेक्शन देखने को मिला है तो सिफपोडॉक्सिम टेबलेट 200 mg की टेबलेट होती है, एक बार में आराम करती है, बहुत अच्छी टेबलेट होती है और ये मोनोसेफ के नाम से आपको मिल जाएगी सिफपोडॉक्सिम। दिन में दो बार मरीज को पेंटाप्रोजोल साथ में, इसकी डाइजेशन इंपॉर्टेंट है, पेंटाप्रोजोल टेबलेट के साथ में इसको दिया जा सकता है। साथ में मोनोसेफ आईवी इंजेक्शन आता है टू ग्राम में, यानी कि 2000 mg में आईएम आईवी दोनों यूज है, बट इसको आईवी इंट्रावेनस स्लोली डाइल्यूशन करके आराम से दिया जाता है, ठीक है। याद रखना दो टाइम देना है बीडी मरीज को, 2000 mg यानी कि 2 ग्राम का अवेलेबल होता है, ठीक है। तो टाइफॉइड का फीवर कंफर्म होने के बाद आप ये दे सकते हो। और ये लिम्फोसाइटोपिनिया कम, माने कि लिम्फोसाइट की कमी से होता है। अब आते हैं नेक्स्ट, हम लोग लिम्फोसाइट तक समझा। अब हम देखते हैं इओसिनोफिल क्या होती है। एक दो समझ लिया। इओसिनोफिल की जो नॉर्मल इसमें बताया गया है, इओसिनोफिल हमारी एक आई हुई है, नॉर्मली 0 से लेकर 6 तक होती है, परसेंटेज इसकी नॉर्मल होती है। इओसिनोफिल, इओसिनोफिल इंक्री, इओसिनोफिल जब बढ़ेगी तो इओसिनोफिलिया कहेंगे। Eosinophilia means increase condition of eosinophil which is mainly due to allergy. मतलब आपकी जब जब इओसिनोफिल बढ़ेगी, आप इतना माइंड में रखना मरीज को किसी प्रकार की एलर्जी हुई है और एलर्जी के कारण आपकी इओसिनोफिल बढ़ रही है, और इओसिनोफिल बढ़ेगी मतलब एलर्जी है, और एलर्जी के लिए आप दवाइयाँ दे सकते हो, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। इओसिनोपीनिया भी हो सकता है, it is decrease condition of eosinophil which is mainly due to sepsis, यानी कि आपके ब्लड में इतना ज़्यादा इन्फेक्शन हो चुका है कुछ हार्मफुल केमिकल की वजह से। सेप्सिस का मतलब होता है ब्लड में अत्यधिक इन्फेक्शन हो जाना, किसी भी प्रकार के संक्रमण आपको ब्लड में देखने को मिलेगा। देखिएगा गाइस, अगर आपको इओसिनोफिलिया का ट्रीटमेंट देखोगे तो फेनेरामाइन मेलेट टेबलेट, क्यों? क्योंकि इओसिनोफिल बढ़ रही है तो एलर्जी होने की वजह से इओसिनोफिल बढ़ती है, उसमें हम लोग फेनेरामाइन मेलेट जो होती है एविल के नाम से मिलती है, इंजेक्शन फॉर्म भी आता है, आईवी फॉर्म भी आता है, पेशेंट की सीवियरिटी के अकॉर्डिंग इसका डोजेस डिसाइडेड करके दिया जाता है। अब मान लीजिए इओसिनोपीनिया हो गया, इओसिनोपीनिया मतलब सेप्सिस, यानी कि ब्लड में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया। कब होगा? जब हमारी इओसिनोफिल कम हो जाएगी। इओसिनोफिल कम हुई मतलब इओसिनोपीनिया हो गया। इसमें सबसे अच्छा जो एंटीबायोटिक माना जाता है मेरोपेनम इंजेक्शन इस्तेमाल करते हैं इसको। पेशेंट की कितना इन्फेक्शन है उस सीवियरिटी के अकॉर्डिंग मेरोपेनम का यूज करते हैं। मेरोपेनम 250 mg बहुत सारे अलग अलग नामों से मिलता है। मेरोपेनम याद रखना आप लोग, बहुत ही हाई एंटीबायोटिक है, अगेंस्ट आपकी सेप्सिस में इस्तेमाल मेनली इसको करते हैं। आगे बढ़ता हूँ, आईवी यूज फॉर, ये इंट्रावीनस ही दिया जाता है, आईएम नहीं लगाया जाता, ठीक है। तो आपको समझ में आया इओसिनोफिल। अब देखो गाइज, आपको सिंपली यहाँ पे वन मिनट वन मिनट, यहाँ पे हमने देखा न्यूट्रोफिल हमने समझा, लिम्फोसाइट हमने समझा, इओसिनोफिल हमने समझा। अब जो मोनोसाइट और बेसोफिल है ये भी इसी प्रकार से काम करती है। कोई संक्रमण हुआ तो बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी बहुत हाई संक्रमण में, उस कंडीशन में आप इन तीनों से डिटेक्ट कर पाओगे, एंटीबायोटिक का यूज कर पाओगे। तो वही इनको इतना स्पेसिफिक आप लोग माइंड में रखना। अब देखो प्लेटिलेट क्या होती है वो समझ लेते हैं, प्लेटलेट की डिसीज समझ लेते हैं। प्लेटिलेट को थ्रोम्बोसाइट के नाम से भी जाना जाता है। थ्रोम्बोपीनिया, थ्रोम्बोफिलिया, सॉरी थ्रोम्बोफिलिया का मतलब होता है it is increase condition of platelet which is mainly due to Infection and inflammation. यदि आपको किसी प्रकार की इन्फेक्शन हो गया है, यदि आपको किसी प्रकार का इन्फ्लामेशन हो गया है, उस कंडीशन में ये इसकी मात्रा बढ़ जाएगी। और क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है मरीज को, देखो प्लेटिलेट अगर ज़्यादा बढ़ गई तो मरीज को खतरा रहेगा क्लोटिंग का, क्योंकि जो थ्रोम्बोसाइट है थ्रोम्बिन बनाती है, क्लोटिंग करवाती है। अगर ज़्यादा हो गई तो दिक्कत हो सकती है कि भैया मरीज को बहुत ज़्यादा क्लोट तो नहीं हो गया, ब्रेन में कोई हेमरेज हो गया, क्लोट हो गया, या फिर क्या हो गया। इसके अलावा आप देख सकते हो कोई क्लोट हुआ तो हार्ट अटैक भी आ सकता है मरीज को। तो थ्रम्बोसाइ-, थ्रम्बोफिलिया और थ्रम्बोपीनिया, थ्रम्बोसाइटोपिनिया। थ्रम्बोसाइटोपिनिया क्या होता है? थ्रम्बोसाइटोपिनिया का मतलब होता है it is decrease condition of platelet which is mainly due to infection like dengue. सबको पता है डेंगू जैसे संक्रमण में या फिर और कुछ दूसरे संक्रमण में भी आपकी जो प्लेटिलेट की मात्रा कम हो जाती है, उस कंडीशन में खतरा रहता है कि रक्त प्रवाह ना हो जाए, यानी कि यूरिन में ब्लीडिंग तो नहीं हो गई, स्टूल में नहीं हो गई हो, या फिर और अंदर बॉडी में कोई ब्लीडिंग तो नहीं हो गई हो, ब्रेन में कोई ब्लीडिंग तो नहीं हो गई हो, उस कंडीशन में आपको थ्रम्बोसाइटोपिनिया हो सकता है। अब आप क्या करोगे, थ्रम्बोफिलिया अगर आपको सिंपली यहाँ पे थ्रम्बोसाइटोपिनिया यानी कि थ्रम्बोसाइट प्लेटलेट कम हो रही है इन्फेक्शन डेंगू की वजह से, तो उस कंडीशन में आप सबसे इफेक्टिव सिरप मानी जाती है टी साइड। टी साइड की टेबलेट भी आती है और आपको टी साइड की सिरप भी आती है, कैरिपिल्स के नाम से भी मिलती है। ये डेंगू में काफ़ी अच्छा प्लेटलेट को बढ़ाने में मदद करती है। तो आई होप कि गाइस आपको इतनी चीज़ें तो समझ में आई होगी। अगर आपको इस तरह की डिटेल से चीज़ें चाहिए तो हम इसके नोट्स भी प्रोवाइड कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको सिंपली प्ले स्टोर पर जाना है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो हमारा Indian Medical Lecture, वहाँ पे एक कोर्स डला हुआ है, बुक या किताब खरीदे, उसको आप नौ सौ पचास रुपये का वो कोर्स है, आप उसको परचेस कीजिएगा। वहीं पर आपको इस तरह के सारी पीडीएफ मिल जाएगी। हमारी खुद की जो बुक है, तीन बुक है, वो तीनों बुक की पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। जितने भी टॉपिक है बुक में सारे वीडियो के थ्रू एक्सप्लेन भी किया गया, वो वीडियोस भी आप वहाँ पे एक्सेस कर पाओगे। आई होप कि आपको इतना समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching guys your Indian Medical Lecture.